नमस्कार, मैं विक्रम, मैग्नोलिया टाइम्स में आपका स्वागत है। और हम आज शुरू करते हैं योर होम योर स्टोरी में एक बहुत ही नायाब और नया टॉपिक। जब आप ये देखते हैं कि अभी का जो समय है, लोग इसको फेस्टिव सीजन समझते हैं, जहाँ पे माँ दुर्गा का अवतरण होता है। इसकी छोटी सी एक कथा है, उसके बाद हम बताएंगे कि ये शुभ क्यों होता है इस समय कोई भी प्रॉपर्टी लेने के लिए। अब आपको मालूम होगा, आपने अगर हिंदी की पौराणिक कथाओं में आप जाते हैं तो आपको मालूम चलेगा कि शुंभ निशुंभ नाम का एक राक्षस था और वो माँ पार्वती पे बहुत मोहित हो गया था और माँ पार्वती बहुत सुंदर थी, तो उसने सोचा कि हम इनसे विवाह कर लेंगे। बहुत बहुत प्रयत्न किया, सब कुछ किया, नरसंहार किया। अचानक महादेव की कृपा से पार्वती जी ने काली का रूप लिया और शुंभ निशुंभ की का मर्दन कर दिया, उसकी मृत्यु कर दी। उसके अवशेष से उसके अवशेष से महिषासुर पैदा हो गया। और महिषासुर को इस बात का वरदान था कि वो चाहे तो पूरे संसार में सारे लोगों को वो मार सकता है, और मारना पीटना शुरू कर दिया। उसने बड़ी आराधना की, ब्रह्मा जी की पूजा की। ब्रह्मा जी ने क्या काम किया, उसको आशीर्वाद दिया कि आप जो है, आपको कोई मार नहीं सकता। उसने बोला कि हम आप अगर हमसे ब्रह्मा जी खुश हैं, हमें आप ऐसा आशीर्वाद दीजिए कि मैं अमृतत्व को प्राप्त हो जाऊं, मुझे कोई मार ना सके। ब्रह्मा जी ने कहा यह तो नहीं हो सकता भाई, अगर आप पैदा हुए हैं तो मरेंगे निश्चित। नहीं, कहा नहीं, आपको कुछ ना कुछ देना पड़ेगा। तो उसने कहा कि आप एक काम कर सकते हैं कि आपको कोई स्त्री की ही आपकी मृत्यु का कारण बन सकती है। अब इसने सहर्ष इस बात को स्वीकार कर लिया और उसको ये लगा, क्योंकि बड़ा दम्भी था, बहुत घमंड था उसको, उसको लगा कोई महिला ही उसको मार पाएगी, ऐसा कोई तो है नहीं, महिला उसको मार नहीं सकती। और वो उसने फिर अत्याचार मार मचाना शुरू कर दिया। जितने देवता हैं आप देखेंगे सारे देवता मेल हैं, चाहे ब्रह्मा हो, विष्णु हो, महेश हो। और जब अफरा तफरी मच गई, मानव दानव सब लोग मरने लगे, तो महादेव, विष्णु, ब्रह्मा और महेश, इन तीनों ने मिलकर एक शक्ति का सृजन किया और उस शक्ति का नाम था दुर्गा जी। और दुर्गा जी ने जब महिषासुर का जब वो जब वो तैयार हुई, जब बनाई गई, पृथ्वी पर उनका अवतरण हुआ, महिषासुर का उन्होंने वध कर दिया। और यह युद्ध नौ दिनों तक चला। अब आप सोचेंगे कि इसकी पूजा कैसे शुरू हुई। इसकी पूजा शुरू हुई सबसे पहले भगवान राम जब रावण को मारने के लिए जाते हैं तो भगवान शिव की वो आराधना करते हैं। तो भगवान शिव बोलते हैं कि आप मां दुर्गा की आप स्तुति कीजिए। तो मां दुर्गा की उन्होंने स्तुति की, रावण का वध किया। इसी वजह से दशमी मनाना शुरू हो गया। और ये नौ दिन का जो युद्ध है, मां ने नौ तरह के अवतार लिए। इसीलिए ये Durga Puja, जब बंगाल में जैसे बोला जाता है महालया का वक्त आता है, बोला जाता है कि दुर्गा जी का अवतरण धरती पर पहली बार महालया के दिन ही होता है और उन्होंने नौ शक्तियों का सृजन किया। हमारे साथ देखिए सारी शक्तियां बैठी हैं और उन्होंने जो नौ शक्तियों का सृजन किया वो केवल ब्लेसिंग्स है। तो इस दौरान अगर आप कोई भी घर लेते हैं, कोई भी चीज में इन्वेस्ट करते हैं, वो मान के चलिए उसके ऊपर शक्ति का आशीर्वाद बना ही रहेगा और ये कभी बिखर नहीं सकता। इसलिए आप सभी से निवेदन है, जहां पर भी आपको बेहतर ऑफर मिलते हैं, घर आपको अच्छा मिलता है, आप ये जो घर है, आप पंच तत्व होते हैं जिसमें पृथ्वी, जल, वायु, अग्नि, आकाश, ये सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए ये ऐसा समय है जहां पर आपको कोई भी चीज आप लेते हैं तो उसका फल शुभ होता है। तो इसी उम्मीद, इसी आशा के साथ कि आप ऐसे अलग-अलग प्रोजेक्ट्स पे जाएं, देखें और इस महान घड़ी को अपनी जिंदगी में बेहतर बनाने के लिए प्रयत्नशील रहें। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।